नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कगन और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंजन स्प्लैश शील्ड के बारे में इसको कई लोग इंजन गाड या इंजन अंडर बॉड़ी कवर अलग-अलग नाम वो दोग दे देते हैं लेकिन एक्शल में नाम जो है इंजन स्प् जो है दोस्तों यह और दोस्तों का ली है यह प्लास्टिक मेटरियल है और कुछ गाड़ियों में यह लोह क आ।था अब वो लोह का नहीं आता है यह प्लास्टिक ही होता है इसका मुख्य काम जो होता है वो इतना ही होता है कि यहां तक हो यह थोड़ा सा और, एक्सिंशन हो सकता है हलांकि यह नीचे से engine नीचे से उन्जन पूरा कवर होता है तो यह क्या क्या के में क PAC Ahora है और इतना ही क्यों को यह यह कुछ इ सब चीज़ों की अब बात करते है लगे इसलिए उसके बचाव के लिए यह इसका में यूज है दूसरा जो इसका important काम जो इससे हो जाता है वो होता है गाड़ी का drag कम होता है यानि कि हवा जो है smoothly अंदर से flow करती है तो गाड़ी का जो drag है वो थोड़ा सा कम हो जाता है यह drag कम होनी के वज़े से थोड़ा सा बहतर mileage गाड़ी को मिल जाता है बहुत ही minute change होता है यह यह दो मुख्य काम है अब कुछ लोग यहां यह सोच लेते हैं मैंने देखा है कई लोगोंने questions भी पूछे हैं वो सोच लेते हैं कि engine guard जो है वो actual में आपके engine को बहुत ही कोई high level की security priority प्रदान करता है कोई मान लो बड़ा पत्थर है वो आके इस पर ही टकराएगा आपके engine पर नहीं जाएगा नहीं नहीं ऐसा बस इतने इसी चीज है कोई बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी चीज नहीं है यह अगर यह टूट जाती है तो आपको इमीडियेटली लगवाना भी ज़रूरी नहीं है ऐसा नहीं कि तूट कई हमें लगवाना पड़ेगा उसके बिरा गाड़ी नहीं चला सकते कोई दिक्कत नहीं है मैंने देखा है कई लोगों की गाड़ियों में 5-6 साल तक कोई engine splash shield नहीं होता है तूट जाता है बहुत बह पर मताना चाहूंगा इंडिया की जो रोड कंडिशन से जिसमें पॉर्ट गड़े वगरा खूब सारे हैं तो कीचर बहुत होता है तो यह होना भी जरूरी है कितना लंबा हो उसका तो सीधा साथ यह है solution के भई एक लिस्ट यह लगवग 7-8-10 इंच का होना चाहिए मेरे ख कीचर की चीटे ना जाने दे क्योंकि कीचर की चीटे और ज्यादा नुकसान दे हो मिट्टी के साथ वहां जाके चिपक जाते हैं और वह काफी देड़ तक वहां रहते हैं बस यह है इंडिया के कंडिशन के साब से आप अपनी गाड़ी में तूट क्या है तो लगवाए इ नहीं गाड़ी में आप वेट एड़ करोगे और कोई फायदा नहीं होने वाला है तो बस यही है इंजन स्प्लैश गाड इंजन स्प्लैश शील्ड इंजन गाड जो भी नाम है इसके उनके बारे में और उमीद करता हूँ आपके टॉपिक पसंद आया होगा अगर अब पस पसंद आया तो वीडियो लाइक कर दिए सब्सक्राइब कर दिए मैं चैनल को मैं आपके लिए अड़ोंवास रेट है एक नएक वीडियो ऐसे रहूद लाता रहता हूँ तो अगली वीडियो तक लिए दोसों हेल्मेट पहनी सीडबल पहनी सुरुक्ष चलिए धन्यवाद तक रहता हूँ